What's up guys? Very good morning, very good afternoon and very good evening as per your time. My name is Manthan Mishra and आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक नया चैप्टर पढ़ने जिसका नाम है, क्या नाम? Methods Of Cooking. कि कौन कौन से मेथड्स हैं जिससे हम cooking कर सकते हैं। एक्चुअली cooking जो होता है उसको चार टाइप्स में बांटा गया है, ठीक है। फर्स्ट आता है आपका मॉइस्ट हीट। मॉइस्ट हीट मतलब मॉइस्ट मतलब थोड़ा सा गीलापन। दूसरा होता है आपका ड्राई हीट, ड्राई मतलब सूखा हीट। एंड फिर उसके बाद आता है कॉम्बिनेशन। कॉम्बिनेशन मतलब जिसमें आपका मॉइस्ट एंड आपका ड्राई दोनों कंबाइंड हो। फिर चौथा होता है अदर मेथड्स, ठीक है। जो आपका हम सब डिस्कस करेंगे, आपको टेंशन लेने की बात बिल्कुल नहीं है, बहुत ईजी है, मैंने पिक्चर्स के साथ समझाया है तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है, जैसे कि मुझे पढ़ाने में मज़ा आ रहा है। I hope कि आप आप सब ने मेरी वीडियोस देखी होंगी पहले, अगर नहीं देखी है तो you can watch it and please tell me कि आपको कैसा लग रहा है एंड आपको कौन कौन से टॉपिक्स चाहिए। सो, हमने अभी डिस्कस किया कि Cooking methods में चार टाइप्स के होते हैं। ओके, सो आपको जो फर्स्ट है जिसका है आपका मॉइस्ट हीट, उसमें कौन कौन से आते हैं? जैसे कि मॉइस्ट हीट में आ जाता है, मॉइस्ट मतलब गीला, जैसे कि बॉइलिंग हो गया, सिमरिंग हो गया एंड स्टीमिंग हो गया, प्रेशर cooking हो गया, पोचिंग हो गया, ब्लांचिंग हो गया। हम सब डिस्कस करेंगे, कोई टेंशन की बात नहीं है। फिर ड्राई हीट में आ जाता है आपका roasting, grilling, broiling, toasting, baking, sauteing and frying. फिर आ जाता है आपका कॉम्बिनेशन में। कॉम्बिनेशन में आपका आ गया ब्रेजिंग एंड स्टूइंग। कॉम्बिनेशन मतलब मॉइस्ट एंड ड्राई हीट का दोनों का कॉम्बिनेशन। फिर आपका आ जाता है आपका other source, other heat, other methods. Other methods में आ जाता है, आ जाता है आपका माइक्रोवेव एंड आपका आ जाता है सोलर पैनल्स या सोलर कुकिंग्स। तो ये एक टेबल है। अब हम धीरे धीरे करके मेन मेन डिस्कस करेंगे जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। सो Methods of cooking मतलब टाइप्स ऑफ cooking, तो cooking के प्रकार तो देख लिए कि कैसे कुक करते हैं, पर अगर बाय चांस क्वेश्चन आ गया कि भैया ये बताओ cooking क्या होता है, अब मंथन सर ने तो बताया ही नहीं है यार cooking क्या होता है, बस मेथड पढ़ा दिए, तो नहीं, वो भी पढ़ना है।
Let us start.
तो cooking के what is cooking? Cooking मतलब होता है हीट अप्लाई करना। Cooking means applying of heat to the food. और अगर और बोला जाता है कि cooking जो है वो दो मिलियन, टू एक मिलियन मतलब दस लाख होता है, नहीं एक मिलियन कितना होता है, जितना भी होता हो। तो जो cooking है वो टू मिलियन साल पहले स्टार्ट की गई थी। नहीं मिलियन तो बहुत होता है यार, हाँ मिलियन साल पहले स्टार्ट की गई थी। एंड ये भी बोला जाता है कि ऐसी आग जलाई थी, अपने आप आग जलना स्टार्ट हो गई और वहाँ से डिस्कवर हुआ।
अगर हम साइंटिफिकली कहें तो cooking is a transferring transferring of energy from a heat source to the food. मतलब किसी हीट सोर्स से, मतलब हीट जहाँ से निकल रहा है उसको खाने वाले सोर्स तक, जहाँ पे खाना है वहाँ पे हीट ट्रांसफ़र करना। सिंपल डेफिनेशन है, आप याद कर सकते हैं। सो let us start कि Methods Of Cooking को हम अब डिस्कस करते हैं। सो Methods Of Cooking में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे आपका baking. I know, I am sure कि आपने बेकिंग की होगी अगर आप hotel management वाले हैं। अगर नहीं की ना, मिलना मुझे क्या क्या फिर बेकरी में। अगर नहीं किया तो ठीक है, कोई बात नहीं। अगर आप ऐसी फल्लू मारा हो तो आपने कभी घर में किसी के लिए केक बनाया हो, अगर वो भी नहीं किया तो चलो टीवी में देखा होगा ब्रेड बनते हुए, प्लीज़ हाँ बोल देना। तो जो बेकिंग है, आपने नोटिस किया होगा, वो एक सॉरी वो एक माइक्रोवेव के अंदर हम मतलब हम लोग डाल देते हैं और पूरा एनक्लोज्ड रहता है, मतलब पूरा बंद होता है हर जगह से। जहाँ पे आपने केक देखा होगा, केक जो होता है वो ऊपर से पका रहता है, अंदर से वो मॉइस्ट रहता है, मतलब थोड़ा सा सॉफ्ट रहता है, नर्म रहता है। तो इसको हम बेकिंग कहते हैं, मतलब आउटर साइड से पकता है और अंदर से नर्म रहता है। अभी हम इसको कैसे कहेंगे, ये एक डेफिनेशन है इसका। Baking involves applying a dry, याद करिए ये ड्राई जो मैंने आपको टेबल बताया था उसमें ये ड्राई मेथड में आता था आपका baking. Baking involves applying a dry convection heat to your food in a enclosed, enclosed मतलब बंद environment, which makes the outside of the food, बाहरी फूड को ब्राउन कर देता है, which makes outside of the food go brown and keeps the moisture locked inside, and moisture को अंदर बंद करके रखता है। सिंपल। और इसके एग्जाम्पल्स हैं making of pastries, making of bread and making of desserts. Simple. So second आता है आपका Methods Of Cooking में फ्राइंग। फ्राइंग मतलब कि आपका किसी भी फूड आइटम को फैट्स के साथ कुक करना, ठीक है। अब जो आपका फ्राइंग होता है वो भी ती-, चार टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट आता है आपका डीप फ्राइंग। डीप फ्राइंग से पता ही चल रहा है कि ऑयल के अंदर एकदम घुसा देते हैं उसे। जैसे कि आपने देखा होगा फ्रेंच फ्राइज जो आपका मैकडोनल्ड्स में बनता है उसको एकदम तेल के अंदर डाल देते हैं। फिर आता है आपका स्टिर फ्राइंग। स्टिर फ्राइंग मतलब कि उसको तेज आंच पे, तेज हीट पे उसको जल्दी जल्दी पकाते हैं, स्टिर फ्राई करते हैं जल्दी जल्दी। फिर उसके बाद आता है आपका पैन फ्राइंग। पैन फ्राइंग मतलब कि आपका सिंपल फ्राइंग, कि आपका ऑयल के साथ कुक कर रहे हैं। और फिर उसके बाद आता है आपका सॉटेइंग। सॉटे आपने सुना होगा कि चलो सॉटे कर लेते हैं। सॉटे मतलब कि आप गैस पे एक साइड पे ज़्यादा ब्राउन कर रहे हैं और दूसरी साइड पे बस थोड़ा सा गर्म किया, बस ख़त्म। मतलब एक साइड पे फोकस है आपका कि, और दूसरे साइड पे थोड़ा सा तेल लगा के बस जल्दी जल्दी करके ख़त्म कर दिया।
सो ये डेफिनेशंस हैं, एक बार आप प्लीज़ इसको पढ़ लीजिए। अगर आपको समझ आ गया है तो आप डेफिनेशंस आपको आराम से समझ आ जाएंगे। स्टिल आपको नहीं समझ आता है तो प्लीज़ आप कमेंट में पूछें। You are free and I am here to tell you, do not take tension, ठीक है। जो फ्राइंग है ये बहुत फास्ट मेथड ऑफ cooking है, है ना। एंड जो फ्राइंग का टेम्परेचर होता है वो होता है 175 डिग्री सेल्सियस टू 225 डिग्री सेल्सियस। कुछ कुछ पॉइंट्स है वो याद करें और वहाँ पे लिख के आ जाएँ, बल्ले बल्ले हो जाएंगे, है ना। फिर नेक्स्ट आता है आपका roasting. Now we will discuss roasting क्या होता है। आपने सुना होगा रोस्टेड चिकन। तो रोस्टिंग जो होता है वो एक हाई लेवल ऑफ बेकिंग है, मतलब थोड़ा सा एनहांस वे ऑफ बेकिंग है। फॉर एन एग्जांपल आपने देखा होगा कि चिकन रोस्ट कर रहे हैं तो उसका टेम्प जो चिकन रोस्ट करते हैं उसका टेम्परेचर ज़्यादा रहता है, तो उससे क्या होता है कि बेकिंग की तरह ही होता है कि बाहर से उसका पकता है और अंदर से थोड़ा सा मॉइस्ट रहता है। पर क्या बोलते हैं, टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से जो ऊपर वाली जो क्रस्ट होती है वो कैरेमलाइज हो जाती है। कैरेमलाइज हो जाती है मतलब उसमें थोड़ा ब्राउन ब्राउन ऊपर ऊपर हो जाता है एंड उससे जो टेस्ट है वो एनहांस होता है। एंड जिसने रोस्टेड चिकन खाया होगा उसके मुँह में पानी आ गया होगा। <laughs> एंड इसका टेम्परेचर है आपका 300 से लेके 500 डिग्री फ़ारेनहाइट और सेल्सियस में होगा इसका 150 degree Celsius to 200 degree Celsius. Roasting is that much simple. उसके बाद हम डिस्कस करते हैं ग्रिलिंग, कि ग्रिलिंग क्या होता है। आपने देखा होगा, आपने कार्टून्स में भी देखा होगा, इवन आपने बहुत सारे, अगर आप एनिमे देखते हैं, अगर आप मूवीज़ देखते हैं तो उसमें देखा होगा कि जो लोग ग्रिल करते हैं, मतलब एक छोटा सा एक ग्रिलिंग पॉट जैसा होता है, उसको उसको याद नहीं आ रहा मुझे क्या कहते हैं, मैंने यहाँ पे लिख दिया है, मैं सर्च करके लिख दिया होगा मैंने यहाँ पे। एंड उसको उस पर ग्रिल करते हैं, जिसकी पनीर टिक्का, पनीर को, पनीर को ग्रिल कर रहे हैं, चिक चिक ग्रिल्ड चिकन। आपने फ़ोटो देखा होगा, आप समझ गए होंगे। तो अब हम इसको बोलेंगे कैसे, इसका डेफिनेशन क्या है कि grilling is a fast dry and very hot way of cooking where the food is placed under under an intense radiant heat, मतलब वहाँ पे बहुत तेज़ हीट के नीचे उसको ऊपर रखते हैं उसे, है ना। एंड हम हीट के लिए हम क्या क्या यूज़ कर सकते हैं, आपने देखा होगा दुकान में भी वो लोग यूज़ करते हैं, वो लोग कोयला यूज़ करते हैं, वुड चारकोल यूज़ करते हैं, वुड कोल यूज़ करते हैं, एंड उसमें वहाँ पे इलेक्ट्रिक हीटिंग भी यूज़ कर सकते हैं। एंड आपने ये भी देखा होगा जो पनीर ग्रिल, ग्रिल्ड पनीर बना रहे हैं, ग्रिल्ड चिकन बना रहे हैं, तो उसको वो लोग पहले मैरिनेट करते हैं। तो आप ये भी लिख सकते हैं कि before grilling the things, before grilling the food we marinate the items, simple. उसके बाद आता है आपका ब्रॉयलिंग। अब ब्रॉयलिंग क्या होता है?
अब ब्रॉयलिंग क्या होता है? ब्रॉयलिंग भी एकदम सेम है ग्रिलिंग की तरह, पर ब्रॉयलिंग में क्या होता है कि जो हीट सोर्स, ग्रिलिंग में क्या था कि हीट सोर्स नीचे है, ये नीचे है कोयला और पनीर ऊपर है, पर ब्रॉयलिंग में क्या होता है, हीट सोर्स ऊपर है और ये आपका नीचे है। अब फॉर एन एग्जाम्पल आप सैलामेंडर भी कह सकते हैं अगर आप कहना चाहें तो, वो इलेक्ट्रिक सोर्स है। एंड uh, अब उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका स्टीमिंग। स्टीमिंग, स्टीम मोमोज तो खाए होंगे भैया, अगर स्टीम मोमोज नहीं खाए ना आपने, अगर ज़िंदगी बर्बाद है। जैसे कि बेन मैरी में आपको बनाते हैं, मतलब जैसे कि नीचे पतीला रख दिया पानी और ऊपर वो ढक, वो ऊपर एक वो लगा दिया पतीला, एक प्लेट, और उसके ऊपर मतलब कुक कर रही हैं, स्टीम के यूज़ करके आप मोमोज़ बना रहे हैं, कुछ भी बना रहे हैं, तो वो आपका स्टीमिंग में आ जाता है। एंड मैंने सबके टेम्परेचर्स भी सबके लिखते जा रहा हूँ मैं, प्लीज़ आप इसको याद करें, it is much more helpful for you. वहाँ पर आप लिखेंगे टेम्परेचर्स के साथ तो आपको टीचर आपको धै धै मार्क्स देगा। उसके बाद आता है आपका पोचिंग। अब आता है आपका पोचिंग। पोचिंग मतलब होता है कि थोड़ा सा कोई पैन में या किसी चीज़ में आपने थोड़ा सा लिक्विड ले लिया, एंड लिक्विड आपका वाटर हो सकता है, आपका स्टॉक हो सकता है, आपका मिल्क हो सकता है, आपका जूस हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, एंड उसमें आप उसको cooking कर रहे हैं, है ना। और इसका जो टेम्परेचर होता है वो 160 से 180 डिग्री फ़ारेनहाइट के बीच में होता है। एंड uh, हम किस किस चीज़ को पोच करते हैं, एग, पोच्ड एग आपने सुना होगा, एग को पोच करते हैं, फ़िश को पोच करते हैं, फ्रूट्स को पोच करते हैं। एंड आप फोटोज़ भी देखते रहिए, आपको समझ आता रहेगा। अब आता है आपका सिमरिंग। सिमरिंग मतलब <coughs> किसी पैन या किसी पॉट में आपका सामान, माल पानी रखा हुआ है, आप उसको धीमे आंच पे सिमर कर रहे हैं। सिमर आपने सुना होगा ना, सिमरिंग, सिमरिंग कर रहे हैं, धीमे आंच पे खाना पका रहे हैं। जैसे कि आपके घर में मम्मी बनाती है और खाना बनता है, जैसे कि मतलब सब्जी है तो उसको धीमे आंच पे पक रहा है वो, तो उसको बोलते हैं सिमरिंग। एंड इसको कैसे बोलेंगे, this involve cooking liquid on a stove on, और इसको कैसे बोलेंगे कि this involve cooking liquid on top of the stove in a pot और a pan. And simmering should be carried out in a low heat, low flames. And आपने देखा होगा जब सब्जी पकती है तो उसमें बबल उठते हैं ना, प, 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 कितनी प्यारी आवाज़ आती है। तो सिमरिंग में वो होता है। अब हम आते हैं next, which is your blanching. Blanching मतलब क्या होता है? ब्लांचिंग मतलब कि आपने किसी, आपने एक पतीला लिया, ठीक है, उसमें आपने पानी डाला, <coughs> उसमें आपने वेजिटेबल्स लिए, ठीक है, एंड उसको, उसे एकदम खौले हुए पानी में डाल दिया वेजिटेबल्स को अंदर। इमेजिन करो ये है आपका पतीला, ठीक है, एंड इसमें गर्म पानी है, नी-, नीचे हीट आ रही है, इसमें आपने, अ, सब्जी डाल दी एकदम गर्म गर्म उसमें, और उसको पाँच मिनट में बाद निकाल के ठंडे पानी में डाल दिया, ठीक है। एक ये कटोरा है, उसमें ठंडे पानी में डाल दिया। ठंडे पानी में क्यों डाला? जिससे कि वो कुक तो हो पर ज़्यादा कुक ना हो। अगर आप ज़्यादा कुक कर दोगे तो क्या हो जाएगा, वो एकदम पिलपिला जैसा हो जाएगा। तो उसको पिलपिला से रोकने के लिए उसे हम जल्दी से ठंडे पानी में डाल देते हैं। और ऐसे करने से पता है क्या होता है, आपकी जो वेजिटेबल है आप उसकी ना शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है, मतलब वो एक्सपायरी बाद में होता है, उसका एक्सपायरी डेट बढ़ जाता है। सो, इसको हम क्या बोलते हैं, ब्लांचिंग। अब उसके बाद आता है आपका नेक्स्ट ब्रेजिंग। अब ब्रेजिंग मतलब क्या होता है? ब्रेजिंग मतलब होता है कि आपने क्या किया, ब्रेजिंग जो होता है वो ना बड़े बड़े जो लार्ज मीट होते हैं ना, जैसे कि पैर किसी का, जैसे कि आपका चिकन लेग हो गया, आपका बीफ लेग हो गया, तो उसको क्या करते हैं कि उसे सौटे करते हैं या उसे सीयर करते हैं। सीयर मतलब कि उसको हाई टेम्परेचर पे उसे एकदम पकाया, हाई टेम्परेचर पे, पे हाई टेम्परेचर पे, जिससे कि उसका जूस जो है वो अंदर ही रहे, बाहर ना निकले। तो उसको या तो उसको सीयर किया या उसे सौटे किया, ठीक है। एंड क्या किया उसके बाद, उसको किसी लिक्विड में, या तो स्टॉक या वाटर, आपकी जो मर्ज़ी है, उसे सिमर होने के लिए छोड़ दिया। सिमर मतलब क्या होता था, लो टेम्परेचर पे कुक होने के लिए छोड़ दिया, क्योंकि जो जॉइंट्स होते हैं, जो लेग पीस होते हैं, उसे पकने में टाइम लगता है। आपने सुना होगा अपनी फैकल्टीज से कि जो जॉइंट्स हैं, जो बड़े बड़े मीट पीसेस हैं, उन्हें पकने में टाइम लगता है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, ब्रेजिंग। अब उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका स्टूइंग। नेक्स्ट आता है आपका स्टूइंग। अब स्टूइंग भी एकदम सेम टू सेम ब्रेजिंग जैसा ही है, उसमें भी हम सौटे करते हैं या सीयर करते हैं, पर डिफरेंस पता है मेन क्या है कि आपने देखा होगा ब्रेजिंग होता है आपका बड़ा बड़ा आइटम्स के लिए, एंड आपका जो स्टूइंग होता है वो छोटे छोटे आइटम्स के लिए, जैसे कि वेजिटेबल हो गया या थोड़े थोड़े ब्रेस्ट पीसेस हो गए, तो वो चॉप्ड मीट और चॉप्ड वेजिटेबल्स के लिए क्या यूज़ होता है आपका स्ट्यूइंग। सिंपल, ख़त्म। अब नेक्स्ट आता है आपका प्रेशर cooking. प्रेशर cooking अब तो समझाने की ज़रूरत नहीं है मुझे, प्रेशर तभी समझाऊंगा मैं। प्रेशर cooking मतलब होता है कि आपका प्रेशर कुकर में उसको पकाना, जैसे कि आप घर में आ, आपके घर में जैसे चावल वावल बनता है, एंड उसके बाद आपका आता है सोलर cooking. सोलर cooking मतलब जैसे कि आपने देखा होगा कि सोलर cooking मतलब जैसे कि आपको जो सनलाइट का यूज़ करके, डायरेक्ट सनलाइट का यूज़ करके, उसमें मैंने आप एक फ़ोटो भेजी है, उसमें पता है कैसे, मैंने टीवी में देखा था, एक ऐसे ही एक पतीला होगा, बड़े बड़े पतीले होते हैं, और वो एक जो आपका फॉइल होता है ना, क्या बोलते हैं, अ, खाने वाला फॉइल, वो उस कलर के होते हैं। तो वो खाने वो जो होता है ना, क्या बोलते हैं, हीट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और उसमें वो लोग खाना बनाते हैं। ये केरला साइड यूज़ होता है, मैंने डिस्कवरी पे देखा था। सो, ये हो गया आपका ख़त्म यहाँ पे। इतना ईजी Methods Of Cooking, ये लिख दीजिए, आपका वन वर्ड्स में आ सकता है। आपका ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि tell me five types of cooking, tell and explain it, और टेल मी और tell write ten types of methods of cooking and explain it. लिख देना, परफेक्टली लिखना, and I know you can do it because I also did. So मज़ा आएगा, नहीं समझ आए तो प्लीज़ पूछना। एंड मेरे दोस्त शोर मचा रहे हैं, मैं कुछ इसलिए कर नहीं सकता, इसलिए माइक लिया हुआ है। तो कुछ क्वेश्चन आता है तो please do ask me on my Instagram और even on the comments. All the best, exams अच्छे से देना and follow me on Instagram <laughs> और share the videos. Bye bye, have a nice day, will meet you in the next video.